नमस्ते दोस्तों, मैं ASHISH MAURYA। दोस्तों आज यहाँ हम आए हैं एक आइसर इंजन का इंजन ऑयल बदलने के लिए। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि आइसर 1 Cylinder Engine का इंजन ऑयल कैसे बदला जाता है। दोस्तों यही है आइसर इंजन, इसी का हमें इंजन ऑयल सर्विस करना है। दोस्तों सबसे पहले हम इस एयर क्लीनर के नीचे जो बाउल लगा हुआ है इसे हम खोलेंगे। दोस्तों है क्या कि साइड पे काम करने पे हमें मन मुताबिक व्यवस्था नहीं मिल पाता है, इसलिए हम इस बाउल में ही इंजन ऑयल को निकालेंगे। नट खोल लेने के बाद क्लिप को अलग कर देंगे और बाउल को नीचे से निकाल लेंगे। दोस्तों यहाँ इसका ऑयल बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है और इसमें काफ़ी धूल मिट्टी जमा हो गया है, तो इसे हम पलट लेते हैं। दोस्तों यहाँ से इंजन ऑयल निकलता है। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो सेल्फ लगा है उसी के नीचे इंजन ऑयल बोल्ट लगा हुआ है। इस बोल्ट में 24 नंबर टूल्स लगता है, तो इसे हम 24 नंबर टूल से खोल लेंगे। तो यहाँ ऐसे बोल्ट को खोलना है और ऐसे इस कार्टून की मदद से हम इंजन ऑयल को बाउल में ऐसे निकालेंगे और फिर इसे हम पलटी कर देंगे। तो ऐसे हमें इंजन ऑयल को निकाल लेना है। दोस्तों आप वीडियो को लास्ट तक वॉच करिए, मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका इंजन ऑयल सर्विस करना बहुत ही आसान है। दोस्तों आप इस वीडियो के माध्यम से अपने से भी इंजन ऑयल सर्विस कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ हम डीजल फिल्टर को खोलेंगे। तो दोस्तों यहाँ सिंगल डीजल फिल्टर लगा हुआ है। तो डीजल फिल्टर को खोलने के लिए सबसे पहले हम इस टंकी टी को बंद कर देंगे। तो यहाँ से ऐसे बंद कर लेना है और इस डीजल फिल्टर को हम 13 नंबर टूल से खोलेंगे। तो यहाँ 13 नंबर टूल से इस बोल्ट को खोल लेंगे और डीजल फिल्टर को ऐसे बाहर निकाल लेंगे। तो दोस्तों इसमें ये इसका डीजल फिल्टर लगा हुआ है, ये फिल्टर भी जाम हो चुका है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी मिट्टी जमा हो गया है। दोस्तों अब यहाँ से ऑयल फिल्टर को खोलेंगे। इस ऑयल फिल्टर के नट को 17 नंबर टूल से खोलेंगे। नट को खोलने के बाद ऑयल फिल्टर को हम पूरा बाहर निकाल लेंगे और इसके ऑयल को पलटी कर देंगे। दोस्तों ये जो ऑयल फिल्टर लगा होता है ये इंजन के ऑयल को साफ करता है। तो ये आप देख सकते हैं ये इसका ऑयल फिल्टर है। दोस्तों अब हम यहाँ सभी पार्ट्स को अच्छे से धुलाई करेंगे। इस गिलासी के नीचे काफ़ी मिट्टी जमा है तो इसे हम ऐसे साफ कर लेंगे।
तो दोस्तों, ऐसे हमें साफ़ करना है। तो ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल साफ़ हो गया। ऐसे ही सभी पार्ट्स को हम अच्छे से धुलाई करेंगे। और ये ऑयल फिल्टर बॉडी है, इसे भी हमें अच्छे से साफ़ करना है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि उन्हें भी अच्छी जानकारी मिल सके। दोस्तों, यहाँ सभी पार्ट्स का धुलाई अच्छे से हो गया है, तो अब इसे हम साफ़ करने के बाद इसकी फिटिंग करेंगे। दोस्तों, ये इसका डीजल फिल्टर है और बहुत से आइसर के इंजन में डबल डीजल फिल्टर लगता है। तो दोस्तों, यहाँ सिंगल लगा है तो इसमें हम सिंगल ही डीजल फिल्टर लगाएंगे। डीजल फिल्टर बॉडी को अच्छे से साफ़ कर लेना है, तो यहाँ ऐसे हम साफ़ कर लेते हैं। दोस्तों, इसमें हम कॉयल डीजल फिल्टर लगाएंगे। तो ये कॉयल डीजल फिल्टर है, हमें इस हिस्से को ऊपर रखना है। तो ये आप देख सकते हैं, ये मिंडा कंपनी का डीजल फिल्टर है। तो यहाँ ऐसे डीजल फिल्टर को लगाएंगे। और दोस्तों, ये ऑयल फिल्टर है, ऑयल फिल्टर बॉडी को भी अच्छे से साफ़ कर लेना है और इस ऑयल फिल्टर को ऐसे हम इसमें लगा देंगे। तो ऐसे हमारा डीजल फिल्टर और ऑयल फिल्टर कंप्लीट हो गया। दोस्तों, हम इसमें बेलवेक्स कंपनी का इंजन ऑयल डाल रहे हैं। ये ट्रैक्टर गोल्ड बी डब्ल्यू चालीस इंजन ऑयल है। दोस्तों, ये एन पी एल का मैन्युफैक्चरिंग है, नंदन पेट्रोलियम लिमिटेड। दोस्तों, आप इसमें कोई भी ब्रांडेड इंजन ऑयल को डाल सकते हैं। दोस्तों, इसके मोबिल फिल्टर में भी हम ऑयल डाल देंगे। तो यहाँ हमें इस ऑयल फिल्टर बॉडी को ऑयल से भर लेना है। तो ऐसे हम ऑयल को भर लेंगे। दोस्तों, हमने आइसर 1 सिलेंडर इंजन से रिलेटेड और भी वीडियो बनाया हुआ है, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहां से आप देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ ऑयल भर गया है, अब हम इसे लगा देंगे। तो यहाँ ऐसे हमें ऑयल फिल्टर को लगा लेना है। इसको अच्छे से लगाने के बाद इसके नट को हम 17 नंबर टूल से टाइट कर देंगे। तो यहाँ ऐसे हम टाइट कर लेते हैं। दोस्तों, अब इस एयर क्लीनर बाउल में इस कैप को लगाएंगे और इसके ऊपर एक नट होता है, इसे भी हम टाइट कर देंगे। और इसमें हम आधा लीटर के आसपास ऑयल को डाल देंगे। तो यहाँ ऐसे ऑयल को डाल लेना है।
और इसको जैसे हम निकाले थे वैसे ही लगा देंगे। तो यहाँ ऐसे अच्छे से बैठाने के बाद इसे हम टाइट कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ हम इसके डीजल फिल्टर को लगाएंगे। तो यहाँ डीजल फिल्टर को ऐसे लगा लेना है। डीजल फिल्टर को अच्छे से बैठाने के बाद तेरह नंबर टूल से इसके बोल्ट को हम टाइट कर देंगे। ऐसे अच्छे से टाइट कर लेना है। अच्छे से टाइट कर लेने के बाद टंकी टी को खोल देंगे और यहाँ से एयर निकालेंगे। इस एयर स्क्रू को दस नंबर टूल से हम खोल लेंगे। दोस्तों और यहाँ डीजल नहीं आ रहा है तो इसके टंकी में हम थोड़ा हवा देंगे ऐसे, तो यहाँ से अच्छे से एयर निकल जाएगा। तो ऐसे हम एयर निकाल लेंगे। अच्छे से डीजल आने के बाद इसके एयर स्क्रू को हम टाइट कर देंगे और अंत में हम इसके ऑयल बोल्ट को टाइट करेंगे। तो यहाँ इस ऑयल बोल्ट में वाशर नहीं है तो हम थोड़ा इसमें धागा लगा देंगे जिससे कि ऑयल लीक नहीं होगा। ऐसे धागा लगाने के बाद हम इसके बोल्ट को अच्छे से टाइट कर लेंगे। तो यहाँ ऐसे बोल्ट को लगाने के बाद इसे चौबीस नंबर टूल से हम टाइट कर देंगे। दोस्तों इसका इंजन ऑयल यहाँ से पड़ता है, लेकिन हम यहाँ ऊपर टैपिट कवर से ही इंजन ऑयल को डाल लेते हैं। दोस्तों इसके इंजन में साढ़े छः लीटर के आसपास इंजन ऑयल पड़ेगा। तो यहाँ हम इस टैपिट कवर से ऐसे इंजन ऑयल को डालेंगे। दोस्तों यहाँ इंजन ऑयल को नापने के लिए गेज दिया रहता है, तो यहाँ हम इस गेज से इंजन ऑयल को नाप लेंगे। दोस्तों यहाँ गेज में दो निशान होते हैं, दूसरे निशान तक ऑयल को होना चाहिए। अब हम इसके टैपिट कवर को लगा देते हैं और टैपिट कवर को टाइट करने के बाद इंजन को हम स्टार्ट करेंगे। इंजन स्टार्ट करने से पहले इस नाजिल पाइप को खोल के यहाँ तक एयर निकालेंगे। तो दोस्तों हमें इंजन को राउंड देना है। तो यहाँ ये जो पट्टा लगा हुआ है इसे शॉर्ट पिन से उतरवा देंगे, तब हम इंजन को राउंड देंगे। यहाँ पाइप में ऊपर डीजल आ जाने के बाद इसे हम अच्छे से टाइट कर देंगे। अब हम फाइनली इंजन को स्टार्ट करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ आपने देखा एक ही राउंड में इंजन स्टार्ट हो गया। दोस्तों इसका साउंड भी बहुत अच्छा है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।